सो गाइस अगर आप लोग रियलमी के डिवाइस यूज़ कर रहे और अगर आप लोगों को प्ले स्टोर में कुछ इस टाइप का एरर शो करता है, कोई भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल या फिर अपडेट करते तो looks like another app is blocking access to Google Play, तो कैसे आप लोग इसे फिक्स करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। तो इसके लिए देखिए सिंपल आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करेंगे, देन आप लोग ऐप्स पे जाना होगा, ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करते सर्च बार पे हम यहाँ पे सर्च कर देंगे गूगल प्ले स्टोर। तो ये आ चुका है हमारा गूगल प्ले स्टोर, इस पर हम क्लिक करते हैं। देन इसके स्टोरेज यूजेज पे क्लिक करेंगे और सिंपल हम अपने जो गूगल प्ले स्टोर होता है उसका एक बार डाटा क्लीन करेंगे, क्लियर कैचे करेंगे। इसमें जो भी गलत एक्टिविटी हुई होगी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आप लोगों की प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगी। तो यह आप लोग को मेथड का यूज़ करना है, देन आप लोगों की प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट फिक्स हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.